Hello everyone and welcome to my channel. और अपने आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे CBSE के class 12th के physical education के पेपर पैटर्न के बारे में, syllabus के बारे में। Physical education का जो एग्जाम है class 12th का वो सेकेंड जून को होगा। तो अपने आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि जो उसका syllabus है उसमें कौन-कौन सी चीज़ें जो हैं वो इंपॉर्टेंट है और आपको कितनी ही चीज़ें पढ़नी है एग्जाम के लिए, साथ ही जो exam pattern है वो कैसा है। जैसा कि आप जानते हैं कि आपके जितने भी exam term 2 में हो रहे हैं वो 35 मार्क्स के हैं, वैसे ही physical education का जो पेपर है वो भी 35 मार्क्स का ही है। पिछली बार जो आपका टर्म 1 का एग्जाम हुआ था वो एमसीक्यू बेस्ड था, बट इस बार जो एग्जाम हो रहे हैं term 2 के, वहां पर आपको जो है शॉर्ट और लॉन्ग तरह के क्वेश्चन आंसर्स मिलते हैं। तो यहाँ पर जो आपके टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन है, अगर आप एसक्यूपी देखें physical education का जो कि CBSE ने दिया था, वहां पे आपके पास 13 क्वेश्चन थे, साथ में वहां पर आपके पास चॉइसेस थी। बट अगर अभी जितने भी आप एग्जाम्स देख के आए हैं फिजिक्स या केमिस्ट्री के, उसके हिसाब से देखें तो आपको वहां पे 3 सेक्शंस में क्वेश्चन मिलते हैं, जहां पे सेक्शन ए जो है उसमें 2 नंबर के क्वेश्चंस होते हैं, सेक्शन बी में 3 नंबर के, और जो सेक्शन सी है वहां 5 नंबर का एक क्वेश्चन होता है। अगर उस बेसिस पे आपका physical education का पेपर आता है तो वहां पर आपके 12 ही क्वेश्चन होंगे और जो भी चॉइसेस है वो इंटरनल चॉइसेस होंगी, ना कि आपको टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस में चॉइस करना है कि आपको कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं और कितने नहीं। सो ये exam pattern की बात करें तो हो सकता है जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस है वो या तो 12 होंगे, या तो अगर हम एसक्यूपी के हिसाब से देखें तो 13 क्वेश्चंस हो सकते हैं। फिर हम बात करें यहाँ पे syllabus के बारे में तो आपके जो टोटल नंबर ऑफ चैप्टर्स हैं physical education के वो 10 हैं, पर टर्म 1 के syllabus में 5 चैप्टर्स जो हैं वो ऑलरेडी आ चुके हैं। सो अभी जो आपका एग्जाम है term 2 का, वहां पर आपके सिर्फ 5 चैप्टर्स ही आने हैं। सो अपने आज के वीडियो में हम ये 5 चैप्टर्स के बारे में डिस्कस करेंगे और इसमें आपको कौन-कौन सी चीजें जो हैं वो पढ़नी है जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहला है आपका yoga and lifestyle, जहां पर आपको सिर्फ और सिर्फ आसन्स के बारे में पढ़ना है। 4 ही तरह के जो है बीमारियों के लिए या फिर 4 ही तरह की चीजों को क्योर करने के लिए आपको आसन यहाँ पर दिए गए हैं। उसमें जो 4 चीजें हैं वो है ओबेसिटी, डायबिटीज, अस्थमा और हाइपरटेंशन। तो यहाँ पर इन 4 चीजों के लिए जो आपको आसन दिए हैं वो सारे ही आसन अलग-अलग नहीं हैं, बहुत सारे ऐसे आसन हैं जो कॉमन हैं। तो आपको कम से कम 5 बेसिक आसन के बारे में पढ़ना है और उतने में आपका काम मोस्ट प्रोबेबली हो जाने वाला है। अगर हम यहाँ पर देखें पिछले एसक्यूपी के अकॉर्डिंग तो आपको 2 नंबर में क्वेश्चन आया था कि आपको भुजंग आसन के बेनिफिट्स लिखने थे। वैसे ही यहाँ पर आपके जो आसन हैं उसके आपको बेनिफिट्स पढ़ने हैं। मोस्टली हर आसन का जो बेनिफिट है वो बहुत कॉमन है, बट फिर भी हर एक आसन का कुछ एक स्पेसिफिक बेनिफिट है जो आपको पढ़ना है। यहाँ पर जो है अगर आप भुजंग आसन, हस्त आसन, वज्रासन की बात करें तो ये बहुत कॉमन से हैं जो हमेशा 2 नंबर में जब ये क्वेश्चन आता है तो वहां पे आपसे पूछे जाते हैं। सो yoga and lifestyle में आपको सिर्फ और सिर्फ आसन के बारे में ही पढ़ना है, उनके बेनिफिट्स और कंट्राइंडिकेशन पढ़कर ही आपका काम हो जाने वाला है।
फिर हम बात करते हैं अपने सेकेंड चैप्टर की, जो कि है physical education and sports for C W S N या फिर children with special needs या फिर दिव्यांग। यहाँ पर आपको जो चीज़ पढ़नी है, यहाँ बहुत सारी ऐसी टर्मिनोलॉजी है जो कि टेक्निकल है, सो आपको यहाँ पे थोड़ा अच्छे से पढ़ने की ज़रूरत है ताकि आपको पता हो कि किस अब्रिविएशन का फुल फॉर्म क्या है या फिर किस तरह की डिसेबिलिटी का नेचर क्या है। तो इस चैप्टर को आपको थोड़ा सा ध्यान से पढ़ने की जरूरत है ताकि आपको डिसेबिलिटी डिसऑर्डर का डिफरेंस पता हो, कॉग्निटिव डिसेबिलिटी, इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी और फिजिकल डिसेबिलिटी तीनों का नेचर कैसा होता है इसके बारे में पता हो। अपने अगले वीडियो में हम इन सब के बारे में भी डिस्कस करेंगे। फिलहाल हम जो है syllabus को डिस्कस कर रहे हैं कि आपके syllabus में कौन-कौन सी चीजें हैं एंड आपको कौन-कौन सी चीजों पर ध्यान देने की जरूरत है। साथ ही यहाँ पर आपको कुछ और चीजें भी मिलती हैं इस चैप्टर में, जैसे कि डिसेबिलिटी एटिक्वेट्स। तो यहाँ पर आपको जो चीज पढ़नी है वो बहुत ही नॉर्मल सी चीज है, मोरल वैल्यूज जैसी चीजें हैं कि अगर कोई डिसेबल है तो आपको उसके साथ बिहेव कैसे करना है या फिर आप उसको और कन्वीनियंट करने के लिए उसकी क्या हेल्प कर सकते हैं, ये सारी चीजें इसमें आती हैं। साथ ही इसमें लिखा है strategies to make physical activities accessible for children with special needs. तो यहाँ पर हम कौन-कौन सी फिजिकल एक्टिविटी जो है स्पेशल नीड्स वाले बच्चों के लिए करा सकते हैं ताकि वो भी फिजिकल एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो सके। फिर आपका जो तीसरा चैप्टर है वो है physiology and injuries in sports. तो यहाँ पर दो सेक्शन है, एक फिजियोलॉजी का है और एक इंजरीज का है। फिजियोलॉजी जो है उसमें आपको बहुत ही बेसिक सी चीज पढ़नी है। तीन चीजें हैं यहाँ पर फिजियोलॉजी में। तो सबसे पहली चीज है वो ये है कि जो आपके फिजिकल फिटनेस कंपोनेंट है उनको डिटरमाइन करने के लिए कौन-कौन से फिजियोलॉजिकल फैक्टर जो हैं वो होते हैं। आपके जो पांच फिजिकल फिटनेस कंपोनेंट है जो कि आप ट्रेनिंग वाले चैप्टर में पढ़ोगे उनके बारे में इसमें लिखा हुआ है। फिर सेकंड है आपका कार्डियो रेस्पिरेटरी सिस्टम पे एक्सरसाइज का क्या इफेक्ट पड़ता है। तो अगर आपको इसके बारे में पता है, एक्चुअली अगर आप जानते हैं कार्डियो रेस्पिरेटरी सिस्टम जो है वो है क्या और जब भी आप एक्सरसाइज करते हैं तो कौन-कौन से चेंजेस आते हैं, तो आपको इसके आंसर को बहुत ज्यादा रटने की जरूरत नहीं है, बहुत आसानी से आप इसका जवाब दे सकते हैं। फिर यहाँ पर effect of exercise on muscular system, तो सिर्फ ये तीन ही चीजें आपकी फिजियोलॉजी में आती हैं। इन तीन चीजों के बारे में पढ़ लेने से आपका काम हो जाएगा। इसके अलावा से बहुत सारी चीजें नहीं हैं, हर एक चीज में कम से कम चार से पांच पॉइंट्स ही हैं जो आपको पढ़ने हैं। उसके बाद यहाँ पर है इंजरीज। इंजरीज में Sports Injuries का एक क्लासिफिकेशन चार्ट है जिसके वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपने उस चार्ट को बहुत अच्छे से समझ लिया, इसमें कुछ टर्मिनोलॉजी लिखी हुई है, आपको उन टर्मिनोलॉजी पता होनी चाहिए कि हाँ ये इंजरी जो है वो किस तरह की इंजरी है एंड कहाँ पर होती है, तो आपका Sports Injuries का काम हो जाएगा। एंड Sports Injuries यूजुअली जो है वो आपके लॉन्ग आंसर क्वेश्चन में आता है। लॉन्ग आंसर क्वेश्चन में अगर आपने वो क्लासिफिकेशन चार्ट बना दिया तो वहां पे आपको पूरे मार्क्स यूजुअली मिल जाते हैं। फिर आपको फर्स्ट एड जो बहुत छोटी सी यूनिट है उसमें भी आपको थोड़ी सी चीजें पढ़नी है कि जो फर्स्ट एड है वो क्या है और वो किस तरह से दिया जाता है।
फिर है आपका चौथा साइकोलॉजी एंड स्पोर्ट्स। यहाँ पर आपको थोड़ी सी चीजें पढ़नी है। एक है आपका पर्सनैलिटी। पर्सनैलिटी पर जो क्वेश्चन है वो यूजुअली आता है कि बिग फाइव थ्योरी क्या है, या फिर शेल्डन और जंग का क्लासिफिकेशन पूछ लिया जाता है। उसके बाद जो मोटिवेशन और एग्रेशन है, ये दोनों ऐसी चीजें हैं जो अक्सर मतलब ऑलमोस्ट हर एक एग्जाम में आपसे पूछी गई हैं कि मोटिवेशन क्या है और उसका टाइप क्या है। मोटिवेशन के टाइप जो है वो ऑलमोस्ट हर एक एग्जाम में आया, सो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। साथ ही यहाँ पे टाइप ऑफ एग्रेशन भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है। लास्ट है आपका training in sports. Training in sports में आपको सिर्फ और सिर्फ पाँच फिजिकल फिटनेस कंपोनेंट के बारे में पढ़ना है। पाँच फिजिकल फिटनेस कंपोनेंट में जो तीन हैं वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसपे बेस्ड क्वेश्चन भी सबसे ज्यादा आपको मिलते हैं, वो है आपका स्ट्रेंथ, एंड्योरेंस और स्पीड। पिछली बार अगर आप एसक्यूपी की बात करें जो कि CBSE ने डाला था, उसमें एक्सप्लोसिव स्ट्रेंथ का क्वेश्चन पूछा गया था, यानी आपको थोड़ा सा डीप पढ़ना पड़ेगा कि स्ट्रेंथ क्या है, टाइप्स क्या हैं स्ट्रेंथ के, और जो अलग-अलग टाइप हैं वो क्या होते हैं। तो स्ट्रेंथ, एंड्योरेंस और स्पीड जो है ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी जितने भी पाँच हैं इंपॉर्टेंट तो सारे हैं, बट स्ट्रेंथ, एंड्योरेंस और स्पीड ये तीन कंपोनेंट जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इसका भी वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो, आपको सिर्फ इतनी सी ही चीज़ें पढ़नी है जिसके लिए आपको एक से दो दिन का ही टाइम लगेगा। तो आपके लिए जो टर्मिनोलॉजी है इसको जानना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये जो टर्म्स हैं वो किस चीज़ के बारे में है, क्योंकि कई बार जो टर्म्स है वो बहुत कंफ्यूज कर देते हैं, उसका मतलब कुछ और होता है। तो आपको बहुत ही थोड़ा सा पढ़ना है, बस बहुत अच्छे से और टेक्निकल तरीके से पढ़ना है। अगर आपने उतनी चीजें समझ ली तो आप आराम से बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। अपने अगले वीडियो में हम ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो आपके Physical Education के लिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। साथ ही आपको ये जो syllabus है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। For such more content you can follow us on Instagram and Telegram. And till that keep watching to this channel and don't forget to subscribe to this channel.